इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं बहुत सारी जो वेकंसी निकली हुई है और ये वेकंसी जो निकली है वो है यहां पर कुल जो रिक्तियां है वो है 17 जो अलग अलग पदों के लिए हैं लेकिन हम बात करेंगे राजभाशा हिंदी के लिए यहां पर हम देखेंगी कि राजभाशा हिंदी में जो कुल पद 4 हैं उनके लिए क्या क्वालिफिकेशन होगी क्या आयू रखी गई है उसके ल हम करने वाले हैं तो यहां पर अगर हम बात करें कि कुल 17 पद जो ACGC के द्वारा निकले हुए हैं उसमें से कौन-कौन से पद हैं जिसके लिए रिख्तिया निकली हैं वो है एकाउंट्स यानि CA के लिए जिसके लिए एक वेकंसी है लीगल के लिए यहां पर चार वेकंसी है और हमने बात किया है कि राजभाषा हिंदी के लिए भी यहां पर चार वेकंसी है तो इस तरीकी से सबसे ज़्यादा जो यहां वेकंसी है वो लीगल और राजभाषा के लिए है चार चार और बाकी CA के लिए एक है Company Secretary के लिए एक है Actuary के लिए यहाँ पर दो है और IT जो Department है उसके लिए भी यहाँ पर दो Vacancy है साथ में यहाँ पर IT CISO के लिए एक है और Research के फिल्ड में भी एक Vacancy यहाँ पर है हम राजभासा हिंदी की Eligibility के बारे में बात करें उससे पहले हम यहाँ बात कर लेते हैं Important जो Date है तो Important Date की बात करें तो जो आपके Registration की Date है वो 2 माई से शुरू होगा और 31 माई तक इसके Registration लिए जाएंगे बाकी Date भी आप देख सकते हैं कि किस तरीके से यहाँ पर Pre-Examination की Date है जो June के थर्ड वीक में रखी गई है और यहाँ पर जो Written Examination होगा वो 15 जुलाई के लिए है तो बाकी Date भी आप देख सकते हैं कि किस किस Date में कौन सी चीजों के लिए वो बताई गई है आप बात करें कि राजभाषा हिंदी जो कि आपके राजभाषा हिंदी में कुल पत जो है वो चार है और एक अच्छा नंबर है चार क्योंकि राजभाषा हिंदी के लिए बहुत कम वेकिंसी होती है अगर यहाँ पर चार वेकिंसी भी है तो ये एक अच्छा नंबर है इसके लिए जो educational qualification है वो क्या रखा गया है तो जैसा कि आप जानते हैं कि राजभाशा अधिकारी के लिए सबसे पहले तो यहाँ पर आपको PG होना जरूरी है और ये जो master degree है किस subject में होना चाहिए तो यदि आपने हिंदी में किया हुआ है या हिंदी ट्रांसलेशन में आपने परायसनातक किया है तो आप उसके लिए इलिजबल है तो इस subject कि यानि हिंदी और हिंदी ट्रांसलेशन जो परायसनातक में लिया है उसके साथ में आपका graduation में जो subject रहा हो या विसे रहा हो वो English रहा हो तो आप eligible रहेंगी राजभाशा हिं यदि आपने पराइसनातक हिंदी के साथ में नहीं किया है इंग्लिश में किया है तो भी आप eligible हैं लेकिन आपको वहाँ पर जो graduation का subject है वहाँ पर हिंदी भी एक विशे के रूप में आपका रहा हो यदि आपका हिंदी और English पराइसनातक में subject नहीं रहा है तो किसी भी subject से अगर आपने पराइसनातक किया हुआ है तो भी आप eligible होंगे इस राजभाषा हिंदी पोस्ट के लिए लेकिन उसके लिए आपको graduation में English भी होनी चाहिए और हिंदी भी एक subject के रूप में या core subject के रूप में या फिर elective subject के रूप में वहां आपने उसको लिया हो तो आप eligible है इस पोस्ट के लिए तो कुल मिला कि यहाँ पर आपको PG होना जरूरी है और PG आपका हिंदी में भी हो सकता है अंग्रेजी में भी हो सकता है या फिर किसी दूसरी subject में भी आपने अगर PG किया है तो उसके साथ में आपने यदि अंग्रेजी और हिंदी subject graduation में पढ़े हैं तो आप उसके लिए eligible है अब बात करते हैं कि इसकी age क्या है कितने आयू सीमा तक के लोग यहाँ पर इसको form भर सकते हैं तो इसकी जो age है वो 21 वर्स से लेकर 30 वर्स तक रखी गई है अगर इसको हम दूसरी तरीके समझें तो आपका जो बर्थ है जो जन्म है यदि 2 अपरेल 1993 के और 1 अपरेल 2002 के बीज में यदि जन्म हुआ है तो आप इसके लिए eligible होंगे इस form को भरने के लिए तो कुल मिलाकर 21 से 30 वर्स वाले लोग यहाँ पर भार सकते हैं अब बात करें कि जो यहाँ पर exam होगा इसका वो किस तरीके से होगा तो जो online exam होगा जिस तरीके से सभी exam सासकल हो रहे हैं और ये pre exam जो इसका होगा वो objective type से होगा जिसमें से आपके reasoning के question पूशे जाएंगे वो 40 प्रशन है English language के 40 प्रशन, general awareness से 30 प्रशन पूशे जाएंगे और quant से भी यहाँ पर 40 प्रशन पूशे जाएंगे साथ में जो professional knowledge है यानि जो राजभाशा हिंदी है उससे सम्मंधित 50 प्रशन पूशे जाएंगे कुल मिलाकर यहाँ पर 200 प्रशन पूशे जाएंगे जो की 200 नंबर के होंगे सभी के लिए जो time है वो अलग-अलग निर्धारित है जैसे reasoning, English, GA या फिर आपका professional knowledge है उन सभी के लिए जो time है वो अलग-अलग यहाँ पर निर्धारित किया गया है कुल मिलाकर 140 मिनट का time रहेगा लेकिन sectional time यहाँ पर दिया गया है दूसरा paper जो होगा वो descriptive paper होगा जिसमें आपको essay writing और precise writing से सम्मंदित प्रशन पूशे जाएंगे और यह जो है वो आपके 20-20 नंबर के प्रशन होंगे और यदि आप ECGC के जो पोस्ट निकली हुई है राजभाशा हिंदी के लिए वहाँ आप apply करने के लिए सोच रहे हैं और आप online classes लेना चाहते हैं आई exam B के साथ जूड़ना चाहते हैं तो आप हमारे course के साथ जूड़ सकते हैं ECGC PO राजभासा online course यहाँ पर बनाये गया है जिसमें आपको experienced faculty मिलेंगे enroll होने पर आपको live classes, practice tests, study materials, PDF के रूप में short and crisp videos हैं interview guidance हैं इस तरीके से जो आई exam भी है वो आपको 50% faster त्यारी करवाता है और इन चार रिक्तियों में यह आप अपनी exit निर्धारित करना चाहते हैं तो आप exam B के साथ जूड़ सकते हैं आधिक जानकारी के लिए आपको description box में google form दिया जाएगा आप इस से सम्मंदित कोई अगर query है कोई पूस्तास करनी है इस दिशे के बारे में जानना चाहते हैं तो उस form को भरे या फिर आप इस दिये गए नंबर पर हमें contact कर सकते हैं कर सकते हैं